नई नई शादी हुई या फिर नई नई शादी होने वाली है या फिर आपकी शादी हो चुकी है और कहीं शादी पार्टी में जाना है तो ये मेकअप लुक आप ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अफोर्डेबल है और साथ के साथ बहुत ही आसान और ज़्यादा से ज़्यादा ये 10 से 15 मिनट के बीच में हो जाएगा, इतना ब्यूटीफुल सा ये मेकअप लुक। तो चलिए हम देखते हैं ये मेकअप लुक कैसे क्रिएट किया मैंने। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया बायोटेक का कुकुम्बर टोनर और इसे मैंने अच्छे से फेस पे स्प्रे किया। उसके बाद ये अच्छे से ड्राई नहीं होगा, मतलब बहुत ही अच्छे से उस थोड़ा सा ऐसा रहेगा, बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं रहेगा और सूखा भी नहीं। इसी पे हम अप्लाई करेंगे मॉइस्चराइज़र, इसे बिल्कुल सूखने नहीं देंगे। और मॉइस्चराइज़र हमें बहुत ही अच्छे से मसाज देते हुए अप्लाई करना है, क्योंकि आप अगर दुल्हन है, नई नई शादी हुई, ससुराल में मेकअप कर रही हैं, तो ये तो है नहीं कि आप बार बार मेकअप करेंगी। तो आपको स्किन केयर भी अच्छे से करना है और ऐसा मेकअप करना है कि पूरे दिन टिका रहे, काला ना हो, ग्रे ना हो और साथ के साथ ब्यूटीफुल भी लगे और पूरे दिन आपको हैवी भी ना लगे। तो इस तरीके से आज ये मेकअप लुक मैं आपको बताने वाली हूँ। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना। उसके बाद आपको कोई सा भी मॉइस्चराइज़र लेना है जो आपकी स्किन टाइप का हो और मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद हल्के से मसाज देना है आपको लिप के राउंड, नोज़ के राउंड और गर्दन पे हर जगह अच्छे से अप्लाई कर लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है प्राइमर। आप कोई सी भी प्राइमर ले सकते हैं जो आपके पास होगा, ज़रूरी नहीं जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ सेम वही यूज़ आप करें। लेकिन अगर आपको जानना है मैंने कौन से प्रोडक्ट यूज़ किया, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्राइमर अप्लाई किया और मैंने अच्छे से नोच के राउंड आपने देखा अच्छे से अप्लाई कर लिया, हर जगह अप्लाई कर लिया। इसके बाद ना आपका फेस बिल्कुल स्मूथ लगने लगेगा, क्योंकि ये आपके ओपन पोर्स को अच्छे से मिनिमाइज़ कर देगा और बिल्कुल स्मूथ आपका बेस बनाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे आज यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का फाउंडेशन। बहुत ही लाइट वेट फाउंडेशन है, सच में इसे मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया और बिल्कुल हैवी नहीं लगा। अगर आपको डेली मेकअप करना है तो आप ये फाउंडेशन ले सकते हैं, नहीं तो बिल्कुल ये जैसे हम बीबी क्रीम नहीं है पॉन्ड्स की, सेम उसी के तरीके, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि पॉन्ड्स की बीबी क्रीम की कवरेज और भी ज़्यादा अच्छी है। तो आप अगर डेली बेस का मेकअप करना है, आपको नई नई शादी हुई ससुराल में है तो डेली तो आप फाउंडेशन लगाएंगे नहीं, तो आप पॉन्ड्स की बीबी क्रीम या लैक्मे की सीसी क्रीम या फिर ये फाउंडेशन कुछ भी ले लेंगे या गार्नियर की बीबी क्रीम, तो आप ये चारों चीज़ से को आप बेस क्रिएट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप डेली फाउंडेशन ही लगाएं। जिस दिन जैसे शादी के अगले दिन आपको दुल्हन मेकअप करना है तो उसके लिए मैं वीडियो लाने वाली हूँ, आप देख लेना। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उसके बाद जहाँ पे हाईलाइट पॉइंट है ना, वहाँ पे मैं स्विस ब्यूटी का कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ और हल्के हाथों से इसे ब्लेंड करूँगी। और ब्लेंडिंग में हमेशा आपको मैं यही बोलती हूँ, आपको ध्यान देना है। ये नहीं कि मैंने आपको वीडियो दिखाई तो मैंने ब्लेंडिंग में उतना ही टाइम लिया, नहीं। फाउंडेशन आपने देखा सिर्फ मैंने एक तरफ ही ब्लेंड किया, उसके बाद मैंने एकदम से अगर मैं पूरी वीडियो करती ना तो पंद्रह मिनट की वीडियो हो जाती, फिर आप बोर होते और फिर मैं आप देखते नहीं। इसलिए आपको ब्लेंडिंग में बहुत ही अच्छे से ध्यान देना है। बहुत सारी वीडियो मैंने बहुत ही डिटेल में शेयर की है। अगर आप बिगिनर हैं, सीखना चाहते हैं मेकअप, तो जाके ज़रूर देखना। हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा।
उसके बाद यहाँ पे मैं लिक्विड ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। अगर आप दुल्हन है, नई शादी हो रही है तो इस तरीके से ब्लश अप्लाई करना है, क्योंकि अगर आप पाउडर ब्लश अप्लाई करते हैं ना, थोड़ी देर बाद वो अलग सा दिखने लगता है। मतलब अगर ब्लेंडिंग में आपको दिक्कत आएगी तो अलग सा दिखेगा और वो थोड़ी देर बाद ना उसका कलर भी गायब हो जाता है। लेकिन अगर आप लिक्विड लगाएँगे तो ऐसा लगेगा ना मेकअप लॉक करने के बाद भी अंदर से आपका जो बेस है वो पिंक सा लगेगा, मतलब लगेगा कि आपका फेस ही पिंक सा है। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आज मैं कर रही हूँ बेकिंग बेकिंग क्योंकि मैं चाहती हूँ कि कवरेज भी अच्छी रहे और मेरा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग बने। तो मैंने क्या किया, मार्स का लूज पाउडर इस तरीके से अप्लाई करके छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए। जहाँ जहाँ पर हाईलाइट पॉइंट है वहीं पे अप्लाई की इससे कई फ़ायदे होंगे। पहले तो हमारा जो बेस होगा उसकी कवरेज बढ़ जाएगी, दूसरा हमारा बेस अच्छे से लॉक हो जाएगा अगर आपकी ऑयली स्किन है, और साथ के साथ जो आई मेकअप करेंगे फॉल आउट होगा तो आपकी स्किन में चिपकेगा नहीं। तो इस तरीके से मैंने कर लिया। उसके बाद अब मैं कर रही हूँ आई मेकअप। आई मेकअप के लिए मैंने लिया स्विस ब्यूटी का पैलेट, और अगर आप बिगिनर हैं या मेकअप सीखना चाहते हैं तो स्विस ब्यूटी के मिनी पैलेट में दो पैलेट मैं आपको सजेस्ट करूँगी। एक ये, एक अगर हम मेरी पुरानी वीडियो देखते होंगे तो एक मैं ये सी मिनी पैलेट यूज़ करती हूँ, वो आप ले सकते हैं। मतलब अगर नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देखना, मैंने कई वीडियो में शेयर किए हैं। तो ये दो पैलेट अगर आपके पास हो जाएगा, आपकी शादी होने वाली है या फिर आप मेकअप सीखना चाहते हैं या आप कहीं भी छोटी मोटी पार्टी में अच्छा मेकअप करना चाहते हैं, सिर्फ दो पैलेट रहेगा, आपका मेकअप बहुत ही प्यारा लगेगा। उसके बाद मैंने पहले पीच कलर अप्लाई किया, उसके बाद आउटर बी पे मैं ब्राउन, उसके बाद यहाँ पे अब मैं थोड़ा सा गोल्डन सिमर कलर अप्लाई कर रही हूँ। सिर्फ एक ही पैलेट का मैं यूज़ कर रही हूँ, आपने नोटिस किया यहाँ पे। उसके बाद मैंने वेट एंड वाइल्ड के आईब्रो किट से मैंने अपनी आईब्रो फिल कर ली है। और आईब्रो फिल करने में आपको थोड़ा सा सावधानी रखनी है कि आपका जो आईब्रो है कहीं भी मोटी ज़्यादा दूसरी वाली अलग ना दिखे, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। सारी चीज़ें, ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा इतना डीपली, आपको सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है कि आपका आई मेकअप दोनों एक जैसा होना चाहिए, आईब्रो आपकी दोनों एक जैसी होनी चाहिए। अगर आप बिगनर हैं तो आप वेट एंड वाइल्ड का ये आईब्रो किट ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा पैलेट है, चार साढ़े चार सौ के अराउंड आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ देखना, मैंने जो मैंने पाउडर लिया था लगाया था वो बिल्कुल निकाल दिया, बिल्कुल ही निकाल दिया। उसके बाद गर्दन पे भी हल्के हाथों से मैं चला लूँगी, क्योंकि आपको ये नहीं कि आपको सिर्फ फेस पे ही ध्यान देना है, आपको सेम बेस आपको गर्दन पे भी करना है, क्योंकि अगर आपका गर्दन अलग दिखेगा और फेस अलग दिखेगा तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद यहाँ पे मैं लोअर लेस लाइन पे मैं क्या कर रही हूँ, ऑरेंज कलर जो मैंने पहले अप्लाई किया वही अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद मैंने काजल लगा के उसे भी हल्का सा असमच कर किया है, और असमच करते टाइम मैंने ब्राउन कलर का यूज़ किया जो मैंने आउटर बी पे यूज़ किया था ऊपर।
उसके बाद यही काजल से मैं आईलाइनर लगा रही हूँ। आप आईलाइनर कैसे भी लगा सकते हैं, जेल आईलाइनर ले सकते हैं या फिर लिक्विड ले सकते हैं, जैसी मर्ज़ी आप आईलाइनर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने फेक लेस इसलिए नहीं लगाया क्योंकि कोई दुल्हन हो या कोई भी हो, नेक्स्ट डे तो ज़रूरी है कि आपको बहुत ज़्यादा सुंदर दिखना है तो आप आई लेस लगा सकते हैं, लेकिन डेली के लिए नहीं कोई लगाएगा और ना किसी के पास इतना टाइम होता है कि अपने मेकअप में इतना टाइम देगा। लेकिन अगर आपकी मर्ज़ी आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने नहीं लगाया इसलिए क्योंकि मैं दिखाना चाहती थी बिना आईलैश के भी ये लुक बहुत ही प्रीटी लगने वाला है। और अगर आपकी नई नई शादी होने वाली है या फिर आपको कहीं शादी पार्टी में जाना तो आने वाली वीडियो बहुत ही ज़्यादा आपके पास, आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो वीडियो का वेट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। उसके बाद मैंने हल्का सा फेस कंटोर किया, हाईलाइटर लगाया और अपनी फेवरेट लिपस्टिक लगा ली है। और लिपस्टिक जब भी आपको अप्लाई करना है तो ये नहीं कि आपको जल्दबाजी करनी है, कभी भी कोई चीज़ आपको मेकअप में जल्दबाजी नहीं करनी है। और कुछ मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट आने लगे कि मेरा लिप के अराउंड से मेकअप हट जाता है, नोज के अराउंड से हट जाता है और फाउंडेशन चूज़ करने में दिक्कत हो रही है, कंटोरिंग में कैसे करें, तो बहुत ही डिटेल में मैं वीडियो लेके आने वाली हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल आपको देखना ही देखना है अगर आप मेकअप सीखना चाहते हैं, क्योंकि आने वाली वीडियो मैं बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल लेके आने वाली हूँ। और ये मेकअप लुक आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करना। उम्मीद है कि आपको ये मेकअप लुक अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ी सी भी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कुछ भी पूछना होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो चलती हूँ मैं, मिलूंगी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको क्या अच्छा लगा ज़्यादा, आई बेस या फिर मेकअप।